इस video mai hum daikhen gy कि राइट मेन्यू में या Right click करके उस मेन्यू में किस तरीके से shutdown ky option को हम ला सकते हैं। तो वीडियो को शुरू करते हैं। वैसे तो shutdown नॉर्मली हम दो क्लिक पे कर लेते हैं, लेकिन ये सिर्फ एक ट्रिक है कि जब हम Right click करें तो यहाँ पे shutdown का ऑप्शन आए और उसके ऊपर जैसे हम क्लिक करें तो हमारा जो pc है वो क्या हो जाए, shutdown हो जाए। तो वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले तो आपको विंडोज़ आर की प्रेस करनी है। आप डायरेक्ट आप सर्च बार में रजिस्ट्री एडिटर एडिटर लिखेंगे तो भी विजिबल हो जाएगा। तो आप विंडोज़ आर की प्रेस करके यहाँ पे आर ई जी एडिट भी लिखेंगे, यानी रजिस्ट्री एडिटर, इसके ऊपर लिख के इसको ओके कर दें। तो इस तरीके से आपके पास डायलॉग बॉक्स ही होगा। अब यहाँ पे हम यस कर देंगे। जब हम यस के ऊपर क्लिक करेंगे तो इस तरीके से हमारे पास ये वाली विंडो शो हो जाएगी। अब हमें क्या करना है, सबसे पहले ये एच की क्लासेस रूट के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पे इसके ड्रॉप डाउन में क्लिक करा हमने, स्क्रॉल डाउन किया, यहाँ से हमने स्क्रॉल डाउन किया और यहाँ से हमने सर्च करना है डेस्कटॉप बैकग्राउंड या डेस्कटॉप बैकग्राउंड। ये रहा, अच्छा नहीं ये वाला नहीं है, इसके ऊपर वाला है डेस्कटॉप बैकग्राउंड। के ड्रॉप डाउन पर हमने क्लिक किया। अब यहाँ पे शेल पे Right click करेंगे और यहाँ पे हम न्यू की जनरेट करेंगे। यहाँ पे सिंपल Right click करके न्यू ऑप्शन पे क्लिक करके की के ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पे मैं लिख रही हूँ shutdown कंप्यूटर। आपको जो टेक्स्ट चाहिए Right click करने पे जो टेक्स्ट विजिबल हो आप वो टेक्स्ट अपनी मर्ज़ी से लिख सकते हैं। जैसे ये विजिबल हो गया मेरे पास shutdown कंप्यूटर। अब वापस उसी रजिस्ट्री एडिटर में जाएंगे और यहाँ पे दोबारा से इसके ऊपर आप क्लिक Right click करेंगे, shutdown कंप्यूटर पे Right click करेंगे, न्यू पे क्लिक करेंगे और वापस की एक जनरेट करेंगे कमांड के नाम से। कमांड के नाम से एक की बन गई। अब यहाँ पे हमें यहाँ पे कमांड लिखनी है। कमांड क्या है, shutdown dot exe minus S minus T double zero minus F, space देनी है और ओके कर देना है।
अब जब आप Right click करके इस ऑप्शन के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपका pc shutdown हो जाएगा। ये करके देखिएगा ज़रूर। मैं जैसे ही आप Right click करेंगे और इस ऑप्शन के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपका laptop या pc shutdown हो जाएगा। ये करके देखिएगा। अब यहाँ पे मुझे आइकन लगाना है। अब आइकन कैसे लगेगा, वापस मैं रजिस्ट्री एडिटर में जाऊँगी। रजिस्ट्री एडिटर में जाने के बाद shutdown के ऊपर क्लिक करके यहाँ पे मैं एक जनरेट करूँगी स्ट्रिंग वैल्यू, जिससे यहाँ पे मैंने ले ली आइकन। आइकन के नाम से एक जनरेट करनी है, इसके ऊपर क्लिक करना है, यहाँ पे उसके वैल्यू डालनी है। अब वैल्यू क्या है वो देख लेते हैं। अब यहाँ पे इसकी वैल्यू डालनी है shell thirty two dot D L L comma minus three two nine. ये इसका कोड है, इसके ऊपर लिख देना है, उसके बाद ओके कर देना है। जैसे ही ओके के ऊपर क्लिक करेंगे, अब ये देखें Right click करें और यहाँ पे देखें ये आइकन हमारे पास डिस्प्ले हो गया। अब अगर मुझे इसकी पोजीशन को चेंज करना है कि मैं चाह रही हूँ इधर ये ऊपर आ जाए नीचे आ जाए, मेन्यू में इसकी पोजीशन को कहीं चेंज करना है, तो वापस हम रजिस्ट्री एडिटर में जाएंगे और यहाँ पे एक और स्ट्रिंग वैल्यू जनरेट करेंगे पोजीशन के नाम से। अब यहाँ पे सिंपल क्या करना है, इसके ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पे आपको जो पोजीशन चाहिए आप यहाँ पे वो लिख दें। जैसे टॉप पे चाह रहे हैं तो टॉप के टॉप लिख दीजिए। Right click करें, चेक करें, देखें टॉप, टॉप पे आ गया। और अगर बॉटम पे चाह रहे हैं तो बॉटम पे कर सकते हैं। ओके कर दें बॉटम लिख के और इसको देखें कि ये बॉटम पे आया या नहीं, देखें बॉटम पे आ गया। तो इस तरीके से, अ, Right click करके भी pc को shutdown कर सकते हैं। तो वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और subscribe करिएगा। अल्लाह हाफिज़।